अस्सलाम वालेकुम। प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हमने IR-Spectroscopy की कुछ चीज़ें डिस्कस की हैं, जिसमें IR-Spectroscopy है क्या, IR-Spectroscopy के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट कौन-कौन सी हैं, ये सारी की सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, कुछ सालों में ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है IR-Spectroscopy के हवाले से, वो ये है कि why some substance are IR inactive. क्या आता है question? Why some substance, some substance, क्यों कुछ चीज़ें substance are IR inactive, IR inactive, कि ये IR inactive कुछ चीज़ें क्यों होती हैं। याद रखिएगा IR active होने के लिए हमारे पास एक रिक्वायरमेंट का होना ज़रूरी है, वो ये है कि किसी भी मॉलिक्यूल का डाइपोल मोमेंट चेंज होता हो। सही है। IR रिक्वायरमेंट क्या है? IR requirement, IR spectroscopy के लिए क्या है रिक्वायरमेंट? रिक्वायरमेंट ये है कि the dipole moment of molecule should change, the dipole moment of molecule, of molecule should change, should change, या हैव सम डाइपोल मोमेंट भी कर सकते हैं, या फिर क्या कह सकते हैं, a molecule should have, a molecule should have, should have dipole moment, have dipole moment, उसका कुछ ना कुछ डाइपोल मोमेंट होना ज़रूरी है, तो फिर ही वो मॉलिक्यूल IR एक्टिव होगा। क्या होगा? IR एक्टिव होगा। मैं यहाँ पे कुछ एग्जांपल आपको दे देता हूँ, ऐसी चीज़ें की एग्जांपल होगी जो IR inactive होंगे। मसलन मेरे पास ना ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का डाइपोल मोमेंट ज़ीरो होता है, डाइपोल मोमेंट क्या होता है? ज़ीरो होता है, और ये वाली ऑक्सीजन हमारे पास IR inactive है, ये IR को एब्जॉर्ब ही नहीं कर रही होती। इसी तरह एक और एग्जाम्पल है जी नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का भी डाइपोल मोमेंट ज़ीरो होता है, डाइपोल मोमेंट ज़ीरो होता है, जिसकी वजह से नाइट्रोजन भी IR inactive है, IR inactive, ये भी कभी IR को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती, इसलिए हम IR स्टडी में इन चीज़ों को यूज़ भी नहीं कर रहे होते हैं, IR स्टडी के अंदर ऐसे चीज़ों का इस्तेमाल भी नहीं कर रहे होते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी एग्जाम्पल हैं, मसलन मेरे पास बी एफ थ्री है, ये जो मॉलिक्यूल है ये भी IR inactive है क्योंकि इसका डाइपोल मोमेंट ही नहीं है, ज़ीरो डाइपोल मोमेंट है, इसका क्या है, डाइपोल मोमेंट ज़ीरो है, सही है। अब ऐसी चीज़ें जिसका डाइपोल मोमेंट ज़ीरो होगा वो IR inactive होंगी, सही है। सिंपल सी बात आपको पता चल जानी चाहिए अभी तक। अब मैं कुछ ऐसी एग्जांपल दे दूँ जहाँ पे डाइपोल मोमेंट है, ये वाला मॉलिक्यूल है, यहाँ पे एक वाटर का डाइपोल मोमेंट होता है, इसका आई थिंक 1.86 एग्जैक्ट नहीं है, डायोप्टर होता है 1.86 डायोप्टर। इसी तरह एस ओ टू है, SO2 का भी डाइपोल मोमेंट होता है, सही है, इसका कुछ ना कुछ इसका भी डाइपोल मोमेंट होगा, सही है। अब ये वाली चीज़ें हमारे पास IR एक्टिव होती हैं, यानी अगर इसके ऊपर IR रेडिएशन गिराई जाती हैं तो ये IR रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर रही होती हैं। ये क्या कर रही होती हैं, IR रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर रही होती हैं। सिंपल सी बात है, IR एक्टिव होने के लिए डाइपोल मोमेंट का होना ज़रूरी है। किसका होना ज़रूरी है, डाइपोल मोमेंट का। अगर डाइपोल मोमेंट नहीं है तो वो IR inactive है, अगर उसके पास डाइपोल मोमेंट है तो IR एक्टिव होगी, सही है। अब यहाँ पे यही बात मैं लिखूंगा, if there is no change in dipole moment, if there is no change in dipole moment, no change in dipole moment, अगर आपके डाइपोल मोमेंट में कोई तब्दीली नहीं आ रही होती, dipole moment occur when the molecule vibrates, जब आपका मॉलिक्यूल वाइब्रेट कर रहा था, when the molecule vibrate, molecule vibrate, जब आपका मॉलिक्यूल वाइब्रेट कर रहा था उसके डाइपोल मोमेंट में कोई तब्दीली नहीं आ रही होती, there will be no interaction between, तो हमारे पास कोई भी इंटरेक्शन नहीं होगी, there will be will be no interaction between, interaction यहाँ पे कोई भी इंटरेक्शन नहीं होगी बिटवीन, किसके दरमियान, between molecule and IR radiation, between molecule and IR radiation, IR radiation के दरमियान में कोई भी इंटरेक्शन नहीं हो रही होती, IR radiation, so no absorption will take place, so no absorption, तो यहाँ पे कोई एब्जॉर्प्शन भी नहीं होगी, absorption will take place, will take place, और यहाँ पे कोई भी एब्जॉर्प्शन नहीं होगी। भाई ये सिंपल सी बात आपने याद रखनी है। कुछ चीज़ें IR inactive क्यों होती हैं, पहले नंबर पे हमारे पास इसका डाइपोल मोमेंट ज़ीरो होता है और यही सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। डाइपोल मोमेंट ज़ीरो अगर उसका नहीं है तो वो IR inactive है। एग्जाम्पल मैंने दे रखे हैं, यही हमारे पास आज के लेक्चर में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।